नमस्कार मित्रान्नों, इलेक्ट्रिकल टेक्नोलोजी, डिजिटल एजुकेशन, पोकेट्फुल स्मार्ट लर्निंग सोलुशन्स, या यूटूब चानल मदे सर्वांच हार्दिक स्वागत। आज च्या वीडियो मदे आपन थ्री फेज ट्रांसफर्मर या विशेई महिती गेना रहोत। त्री फेज ट्रांस्फार्मर कशाला मनतत त्याचा वापर कुटे केला जातो ट्रांस्फार्मर चे प्रकार किते आहे त्याची कार्य तत्व प्रनाली कोंती आहे सिंगल फेज वद थ्री फेज ट्रांस्फार्मर मदे काई फरक आहे त्या बरोबर वीज अपना परियंती यो चला तर शुरुवात करुए त्री फेज ट्रांस्वार्मर मित्रानों हा वीडियो आवर ल्यास लाइक करा, शेयर करा काई सुचना अस्तील की माशंका अस्तील तर कमेंट बॉक्स मरे जरूर ल्या हापन पहल्यांदाच वीडियो बगता साल तर चानल सब्सक्राइब कराईला विश्रू नका महत्वाचा नोटिफिकेशन साथी बेल आइकोन प्रेस करा चला तर शुरुवात करुए हापन जी वीज वापर तो ती इलेक्ट्रिक पावर, इलेक्ट्रिकल एनर्जी विद्युत गुर्जा क्युमा एक्विस अवे शत्कातिल ग्रीन एनर्जी मनुन बोलगली जाते ती वीज कोन्तिया तरियेका जेनरेटर मदे दयार करता निसर गातिल विवीद उर्जा शुरुतांचा वापर करुण वीज निर्मिती केली जाते विद्युत निर्मिती केंद्रा मदे जनरेटर फिरुण वीज निर्मिती केली जाते ती वीज अपल्या घरा पर्यांत येन्या पुर्भी विवीद टप्यात तुन प्रवास करु तो मन्जेच थ्री फेज ट्रांस्फोर्मर थ्री फेज ट्रांस्फोर्मर हा एका सर्कीट मदे वीज दुसर्या सर्कीट मदे स्तानन तरित करतास्तो त्याला इंग्रजी मदे ट्रांस्फोर्मेशन असे मनताथ ट्रांस्फोर्मर हा इलेक्ट्रिकल एनर्जी ट्रांस्फोर्म करतो मनुन्त्य चेन्नाओं ट्रांस्फोर्मर आसे ध्युन्यात आले असाद। ट्रिक पावर आपली घरा परेंत कशी पोस्ते ते पहुया। जन्रेकर अथ वा अल्टर्नेटर मदे तयार होना रिम्र्ड पावर्टेशन मदे असनार्या सब स्थेशन मदिल ट्रांस्फरमरmostat शर्कीट मधे प्रवेश करत्य इस दुस्री थर्कीट मदjan भाइर प्रति या तप्यावर इसा उल्टेज लेवलवाडवता् mom वीज एक्स्ट्रा हाई टेंशन एस्टी नाशनल ग्रीड मदे प्रवेश करून हजारो किलोमेटर प्रवास करत अपल्या गावा जवडिल अथ्वा मोठ्या शहरा जवडिल रिसीविंग स्टेशन परियंत पोस्ते इथे ट्रांस्फोर्मर बसोले लिया स्थात त्या तिल सर सर्वसाधारन पने वीज वापरली जाओ शकत नहीं मनुन त्याचा पुर्चा प्रवास सुरू होँण पावर पोल्स चा माध्यमत अपल्या घरा जवडिल ट्रांस्पोर्मर ड्रम परेंत पोस्ते इथे पुना एकदाती ची होल्टेज लेवल कमी करून आता सर्वसाधार वापर ने लायक असी वीज अपल्या घरा परेंत पोस्ते इथे वीज चा एकद प्रवासा मदे मुख्य तीन टप्पे आस्तात पहला टप्पा मंजे जन्रेशन वीज निर्मीती इते वीज अक्रा हजार होल्ट किमा एलेवन के भी जन्रेट के लिए जाते ट्रांस्फोर् करून तीची वोल्टेज लेवल चार लाख किलो होल्ट करता दूसरा टप्पा ट्रांस्मिशन वहन अत्वा ट्रांस्पोर्टेशन इथे चारशे के वी नैशनल पावर ग्रेड मदून ती वीज उपकेंद्रा परेंत सबस्टेशन परेंत पोस्ते तिसरा टप्पा मंजे दिस्ट्रिबुशन जो वीज वित्रन इथे चारशे केवी चे रुपांतर पुना त्यत्तिस केवी मदे करतात् फोल्टेज लेवल कमी केलानंतर वीविद फीडर चा माध्यमात्यून ती वीज आपल्या घराज अवलेल ट्रांस्पार्वार परेंत पोस्ते इते पुना ए केलानंतर तुम्चा लक्षत की जेनरेटर मदून तयार होनारी वीज मित्रानो आपन जी वीज वापर तो ती एसी सिंगल फेज दोंचे तीस होल्ट अनि थ्री फेज चारशे पंद्रा होल्ट मग जेनरेटर अकरा केवी चेज कास तक प्रांस्पार्मर चा वापर करूं व वाडवन्याच कारण काई या मोले कोंता फाइदा होतु वोल्टेज वाडवन्यान तर नेमक काई घडतो त्या साथे आपन नविन वीडियो पाहना रहोत तसेच DC पेक्षा AC लोकप्रिय होन्या साथी ट्रांस्पर्मर कोंती भूमी का निभावतात हे सुद्धा बगना र आस्ते तर आपन दूर वरुन द्वीज वहुन अनुशकुलास्तों का आने अनली तर ती आपलेला परवड लेस्ती का बगोया दुसर्या विडियो मदी ट्रांस्फर्मर हायक निष्क्रिय अत्वा अक्रीयसी रगता कस्तों में आपक्षा अधिक विडियुट शर्कुट मदे घ्मा येका पेक्षा अधिक विडियुट सर्कुट मुदे स्थानां तरिथ त्रिथ कर्तों The transformer is an inactive or passive electric energy transforming device. It transfers the electric energy from one level to another level by keeping power and frequency constant in both circuits. Transformer Kontya Tattva Nusar Karyakartat What is the working principle of three-phase transformer? 3. Mutual Electromagnetic Induction Nusar 3-phase transformer. 2. Mutual Electromagnetic Induction Nusar Karyakartat 2. Electromagnetic Induction Nusar Karyakartat 3. Induction Nusar Karyakartatat 3. Induction Nusar Karyakartatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatat एकाईब क्याईल मदे वीध्यवाव वाउदिल्यास ता त्या थिकानी हजारो लाखो करोडो चुम्ब की रेशा तयार होता था त्या क्वाईल भोती चुम्बकी क्षेत्र निर्मान होते हुआ। चुम्बकी रेशा तैयार करने साथी एक द्या लोखंडी कोर्चा वापर करतात। आता चुम्बकी रेशा जर दुसर्या क्वाईल चा संपरकात आल्या। मंजे चुम्बकी रेशा कुवाइलचा मध्यमातुण छेदल गेलास्ट दूसर्या कुवाइल मधे चुम्बक अत्व निर्मान होती या चुम्बक के रेशान ना मेगनेटिक फ्लक्स अशे देखिल मनतात। अता दोन चुम्बक एक मेका शेजारे आल्यानंतर दोन फ्लक्स ची आमने सामने होती। या चुम्बके रेशा कदी ही दूसर्या चुम्बके रेशान ना शेदत नाइत तुम्हा क्रॉस करत नाइत। परन्तु सुकून दूसर्या रेशान चा सामना कराईला लागलेज तैंचा मदे एक अंतर प्रक्रिया एक इंटरेक्शन होन। चा सिद्धान्ता नुसर्या क्वाईल मदे म्यागनेटो मोटिव फोर्स मजे यम्यम्यप तैयार होन। त्या क्वाईल मदे एक ट्रिसिटी तैयार होते आनि ते इंडेक्शन मुले होते मनुन यहला फेरेडेज्स लॉप अब मुच्वल इलेक्ट्रोम मैगनेटिक इंडेक्शन असे मनतात आनि त्या सिद्धान्ता नुसार हे ट्रांस्वोर्मर काम करते हैं माइकल फेरेडे या श्यास्त्रत न्याने एक साधा प्रेयोग केला होता त्या प्रेयोगा मदे त्यानि एक लोकंडी गोलाकार कोर घ्योन त्या कोर भोती दोन क्वाइल गुंडाली एका क्वाइलला प्राइमरी क्वाइला सनाव दिले उसर्या क्वाइलला सेकंडरी तो अंद्र कोशाइल ना सलीर नेत्या माध्याल 20ड चैल अजना सली कोईलिस न चैल न किसी कोईल केकर नचपील नुता नेकर वाउं दिखल्णी स्कूल न आपकरम aquest्रेफ अखंडी कोवर वर दोन क्वाइल गुंडाल ले आनि एका क्वाइल ला विद्धुत प्रोटा केला तर दुसर्या क्वाइल मदे विद्धुत निर्मिती करू शक्तो याला त्यानी नाव दिल मुच्वल एलेक्ट्रो मैगनेटिक इंड़क्षन या शिद्धांता नुसारज आजचे सर्व ट्रांस्फोर्मर अनि सर्व मोटर्स कार्य करतास्ता नुन हा माइकल फैरेडे इलेक्ट्रिकल चा इतियासा मदे अजरा मर्ज हलेला ही सिंगल फेज अनि थ्री फेज ट्रांस्फोर्मर मदे फरक कोंता ही इस दिफरेंस बेट्विन सिंगल फेज थ्री फेज ट्रांस्फोर्मर मदे प्रामरी चे दोन टोकास तत और सेकंडरी बाइंडिंग चे दोन टोकास तत चार टर्मिनल असनार्या ट्रांस्फोर्मर ना सिंगल फेज ट्रांस्फोर्मर मनतात भारता मदे सर्व साधारन दोन से थीस होल्ट वर किमा त्या पेक्षा कमी होल्ट वर चालनारे ट्रांस्फोर्मर ही सिंगल फेज ट्रांस्फोर्मर मन उलकले जातात आणि जा ट्रांस्फोर्मर मदे प्राइमरी चे तीन वाइडिंग आणि सेकंडरी चे तीन वाइडिंग असे सहा टर्मिनल असता त्याला थ्री फेज ट्रांस्फोर्मर मनतत भारता मदे सर्व साधारन 415 होल्ड किमा त्या पिक्षा अधिक होल्ड वर चालनारे सर्व ट्रां सिंगल फेज ट्रांस्फार्मर चे कोर हे सवकोने आकारा चासता तर थ्री फेज ट्रांस्फार्मर चे कोर हे आईता कुरुती चासता Using single phase transformer मदे magnetic flux vahun नेन्या करिता फर्क ति एकच मार्ग उपलब दास्तु 似र थी phase मदे मात्र magnetic flux vahun नेन्या करिता तीन मार्ग उपलब दास्ता Terminal नुसार तो Oui आपन three-phase transformer और single-phase transformer या मदे तुलना करूषकतु. Three-phase transformers चे प्रकार केती. Distribution transformer और power transformer जैसे मुख्य दोन प्रकाराहित. वीज वित्रन करने साथी तुमा पावर डिस्ट्रिब्यूट करने साथी जा ट्रांसफर्मर चा वापर केला जातो त्या ट्रांसफर्मर ना डिस्ट्रिबिशन ट्रांसफर्मर मनतत तर वीज एका ठीका नाउन दुसरे ठीका ने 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 साथी आणि वीज नेत अस्तन न वोल्टेज ची लेवल कमी जास्त करने साथी जा ट्रांस्फर्मर चा वापर केला जातू जान्ना पावर ट्रांस्फर्मर मनतत्थ पावर ट्रांस्फार्मर है step up कि वाँ step down आस्तत तर distribution transformer है नेमी step down आस्तत पावर ट्रांस्फार्मर है शेक्के तो 415 वोल्ट आनि क्या पिक्सा जास्त वोल्टेज चास्तत तर distribution transformer है 415 कि वाँ त्या खाली voltage level साथी distribution transformer सा वापर केला दत distribution transformer है आकरानी छोटे आस्तत तर पावर ट्रांस्फार्मर है आकरानी मोटे आस्तत distribution transformer मदे single phase गेन्याची सोय आस्तत तर पावर ट्रांस्फार्मर मदे single phase गेन्याची सोय नस्तत distribution transformer step down आस्तत तर पावर ट्रांस्फार्मर step up कि मा step down आस्तत या वीडियो मदे इतकत्स मित्रानू वीडियो कसा वाटला जरूर कलवा भिटु या पुर्चा नवीन वीडियो मदे तो परेंत धन्यवाद